हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज है हमारे पास 2020 के Ba2ndyeareducation का पेपर और आज हम करेंगे इसका रिव्यू और देखेंगे किस टाइप से क्वेश्चंस आए थे और आने वाले सालों में किस टाइप से क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं खंड आ से। खंड आ में आपको पहला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है और इसके अंतर्गत कई सारे प्रश्न पूछे गए हैं, जिनमें जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आपका जो आंसर होना चाहिए पचास शब्दों से कम नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पर पहला क्वेश्चन है शिक्षा का अर्थ, तो शिक्षा का अर्थ आपको पचास शब्दों में लिखना है। जब आप पचास शब्द में लगभग दे देंगे तो आपको इसमें दो नंबर मिलेगा। पहले में दस क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला है शिक्षा का अर्थ, पचास शब्दों में लिखना है। दूसरा है आशीर्वाद के अनुसार मूल्य, ये भी आपको पचास शब्दों में लिखना है। तीसरा है महात्मा गांधी के अनुसार स्त्री शिक्षा यानी कैसी होनी चाहिए, इसको भी आपको पचास शब्दों में लिखना है। और फिर नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज पर जो क्वेश्चन है प्रयोजनवाद का अर्थ पचास शब्दों में लिखना है। फिर गिजू भाई तथा शिक्षक साथ छात्र संबंध क्या है, इसको भी आपको पचास शब्दों में। फिर विश्व भारती क्या है, पचास शब्दों में लिखना है। नेक्स्ट किंडरगार्टन का अर्थ पचास शब्दों में आपको लिखना है। फिर आठवां यथार्थवादी शिक्षा के गुण पचास शब्दों में, पहले ही बता चुके हैं, सब कुछ आपको पचास शब्दों में लिखना है। पांडिचेरी आश्रम पचास शब्दों में और मॉन्टेसरी पद्धति की विशेषताएं पचास शब्दों में आपको लिखना है। अब यहाँ पर आपको दस क्वेश्चन मैंने पहले बता दिया। अब इतने में जितना आप करेंगे पचास पचास शब्दों में सब लिखेंगे तो आपको इसमें बीस नंबर मिल जाएंगे। ध्यान रहे जितने भी इसमें ऑप्शन है सब आपको पचास शब्दों में लिखना है। इसके बाद आते हैं हम खंड बा में, जिसे आप बोलते हैं सेक्शन बी। अब यहाँ पर फिर से खंड आ में दो दो नंबर के आपको दस क्वेश्चन पूछे गए और खंड बा में पाँच पाँच नंबर के दस क्वेश्चन पूछे गए जाएंगे। और अभी तक आपको पचास शब्दों में लिखना था आंसर, अब आपको दो सौ शब्दों में आंसर को लिखना है। समझ रहे हैं, दस क्वेश्चन उसमें भी थे, दस क्वेश्चन इसमें भी। उसमें पचास शब्दों में लिखना था, इसमें दो सौ शब्दों में लिखना है। वो बीस नंबर का था और ये पचास नंबर का है। ठीक, देखते हैं खंड बा का दूसरा प्रश्न। गांधी जी के अनुसार शिक्षा का पाठ्यक्रम क्या होना चाहिए अथवा रविंद्रनाथ टैगोर के शिक्षा दर्शन का संक्षिप्त परिचय, दोनों में से एक करना है। फिर तीसरा प्रकृतिवादी शिक्षा, यहाँ से प्रकृतिवादी शिक्षा का पाठ्यक्रम स्पष्ट कीजिए अथवा आदर्शवादी शिक्षा में शिक्षक का क्या स्थान है। चौथा, सभी में आपको ऑप्शनल है, दोनों में से एक ही करना है, नहीं दोनों कर दीजिए आप। डॉक्टर मेरिया मॉन्टेसरी के शैक्षिक विचारों पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए अथवा डाल्टन पद्धति क्या है। पांचवा, निषेधात्मक शिक्षा की विशेषताएं लिखिए अथवा यथार्थवाद के संबंध में शिक्षा की अवधारणा स्पष्ट कीजिए।
नेक्स्ट, योजना प्रणाली के गुण एवं दोषों का वर्णन कीजिए अथवा प्रयोजनवाद के अनुसार शिक्षण विधियों का उल्लेख कीजिए। इसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे। ग्यारह क्वेश्चन है टोटल दोनों मिलाकर। अब यहाँ पर आपका खंड सी यानी गा आपका शुरू हो गया है, सा जिसे आप बोलते हैं सेक्शन सी। इसमें आपको कितने क्वेश्चन दिए गए हैं? इसमें आपको टोटल दो क्वेश्चन दिए गए हैं जिनमें आपको आंसर देना है और 500 शब्दों में, 500 यानी पाँच पेज में एक क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना है और आपको पंद्रह पंद्रह नंबर के दोनों क्वेश्चन हैं, यानी कि अगर आप 500 शब्दों में दोनों का आंसर लिखते हैं तो आपको 30 नंबर मिलेंगे। ध्यान रहे, पहला था खंड का जिसे आज जिसे आपने लघुत्तरीय बोला था वो आपको 20 नंबर का था। खंड बा जो आपको लघु सॉरी खंड आ अति लघुत्तरीय था और खंड बा लघुत्तरीय था और खंड सात दीर्घ उत्तरीय है। तो 100 नंबर के टोटल है, तो 70 नंबर आप कर चुके हैं, 30 नंबर बाकी है जिसे हम करने जा रहे हैं। यहाँ पर सातवां नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन से क्या तात्पर्य है? शिक्षा और दर्शन पर क्या है? देखिए, दर्शन से क्या तात्पर्य है, शिक्षा और दर्शन के संबंध पर प्रकाश डालिए। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर पांच क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, लेकिन दो ही क्वेश्चन करना है जो आपको सही लगे। फिर आठवां, स्वामी विवेकानंद का शिक्षा में क्या योगदान है, विस्तारपूर्वक वर्णन कीजिए। बुनियादी शिक्षा से अर्थ आपका तात्पर्य है, बुनियादी शिक्षा के गुण और दोष पर प्रकाश डालिए। फिर फ्रॉबेल की किंडरगार्टन प्रणाली का विस्तार से वर्णन कीजिए और प्रयोजनवाद में शिक्षा प्रणाली को किस प्रकार प्रभावित किया किया है, अपना मत व्यक्त कीजिए। तो ये थे हमारे कुछ question BA first second year के, जो कि आने वाले वर्षों में आपको सहायता ज़रूर करेंगे। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और हाँ, कुछ ऐसे ही पेपर आने वाले टाइम पर आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे, तो अगर आप उन पेपर को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही वो सारे क्वेश्चन यहाँ पर हमारे चैनल पर अपलोड हों आप उन्हें तुरंत देख सकें। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। कमेंट करके जरूर बताना कैसे लगी वीडियो। मैं मिलूंगा आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर है, बाय बाय।